हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Vaccancy Notifications में। आज अब railway ALP 2024 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट 20 जनवरी 2024 से हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट 19 फरवरी 2024 है। तो हम आज इस वैकेंसी के फुल डिटेल Syllabus के बारे में बात करेंगे कि CBT1 में क्या पूछा जाता है, CBT2 में क्या पूछा जाता है, CBAT में क्या पूछा जाता है। चलिए इसका Syllabus देख लेते हैं। ALP 2024 इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस टोटल 5 फेज में पूरा होता है। CBT1, CBT2, computer based aptitude test, aptitude test, document verification और मेडिकल। तो इसमें CBT1 में क्या क्या पूछा जाता है ये देखते हैं। CBT1 total 75 number का होता है, 75 मार्क्स का होता है, 60 मिनट इसमें टाइम मिलता है। CBT1 Syllabus के बारे में बात कर लेते हैं। मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में number system, BODMAS, decimal fraction, LCM, HCF, ratio and proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit loss, algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics, square roots, age calculation, calendar, clock, pipe and cistern. ये मैथमेटिक्स का टोटल Syllabus रहेगा। मेंटल एबिलिटी मतलब reasoning, analogue alphabet, number series, coding decoding, mathematic operation, relationships, syllogisms, jumbling, Venn diagram, data interpretation and sufficiency, conclusion and decision making, similarities and difference, analytic reasoning, classification, direction, statement, argument and assumptions. ये है रीजनिंग का। इसमें आप चार भाग आते हैं। तीसरा भाग है जनरल साइंस का। General science, physics, chemistry, life science 10th level के रखे जाते हैं, इसमें लिखा हुआ है ये। और फोर्थ पार्ट है general awareness, current affair, science, technology, sports, culture, economics, personalities, politics and subject. इन किसी में से करंट अफेयर पूछा जा सकता है। तो ये हो गई CBT1 की बात। CBT1 clear करने के बाद में आपका होगा CBT2। CBT2 में टोटल 2 पार्ट्स होते हैं जो एक ही दिन एक ही टाइम पर होते हैं। पार्ट ए 90 मिनट में 100 क्वेश्चन, पार्ट बी 60 मिनट 75 क्वेश्चन। पार्ट बी में ट्रेड से रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं।
जो कि मिनिमम पैंतीस मार्क्स क्वालिफिकेशन रहता है। अगर पैंतीस परसेंट लाओगे तो पास हो जाओगे, अगर इसमें फेल हो गए तो पूरे में फेल माने जाओगे। इसका भी सिलेबस मैथमेटिक्स का सेम ही है। Number system, BODMAS, decimal, fraction, LCM, LCM, CBT one का ही मैथमेटिक्स में मैथमेटिक्स का syllabus CBT one CBT two में सेम रहेगा। रीजनिंग भी सेम की सेम है, लेकिन इसमें CBT2 में एक नया सब्जेक्ट जुड़ता है जिसको बोलते हैं बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग। इसमें आप बेसिक साइंस तो आएगा ही, साथ में आई IT level की इंजीनियरिंग के क्वेश्चन भी आएंगे। Machine, the board of topic broad of topics and curved under his ये basic elementary levers and simple machines, occupational safety and health, environment, education literacy. और बी पार्ट का सिलेबस आपका रहेगा डिजिटी ट्रेड ट्रेड के हिसाब से रहेगा। इसमें पैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी है। आईटी लेवल की ट्रेड पूछा जाएगा इसमें, जिस ट्रेड से आप भरोगे उस ट्रेड का क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें ये इसमें क्या है, इसमें CBT2 में अगर पास हो जाते हो तो आपका होगा CBAT, computer based aptitude test. इसमें अलग अलग प्रकार के टेस्ट होते हैं। पांच बैटरीज होती है, पांचों में मिनिमम क्वेश्चन मिनिमम मार्क्स लाना अनिवार्य होता है। इसके C B A T C B A T के तीस परसेंट और CBT2 के सत्तर परसेंट मिला के आपकी मेरिट निकली जा निकाली जाती है। अगर उस मेरिट में आप आते हैं तो आपका होता है डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर होता है मेडिकल। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस टोटल पांच फेज में रहता है। ये हो गई फ्रेंड्स ALP 2024 के सिलेबस के बारे में बात। बाकी और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कीजिए हमारे चैनल को और लाइक कीजिए हमारे वीडियो को। Thank you very much.